news point में आपका स्वागत है। मैं हूं महावीर रावत और मेरे साथ मौजूद है मेरे वरिष्ठ सहयोगी मनोरंजन भारती, साथ ही साथ स्टूडियो में सरनदीप भी हैं और हम चर्चा कर रहे हैं कि किस तरीके से भारत ने 109 रनों की बहुत ही शानदार जीत हासिल की और सेमीफाइनल में धमाकेदार एंट्री भी कर ली। सीधे चलते हैं मेलबर्न, जहां पर यह मुकाबला हुआ, वहां पर मौजूद है हमारी संवाददाता अफशां अंजुम और उनके साथ हैं हमारे cricket expert Sunil Gavaskar.
Team India semifinal में है और सेमीफाइनल की चुनौती कैसी होगी इसको लेकर अभी लोग विचार ही कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया से सामना होगा या पाकिस्तान से। सनीसा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सनीसा, ऑस्ट्रेलिया या पाकिस्तान, मैदान के बाहर जितने लोगों से हमने पूछा सब पाकिस्तान पाकिस्तान कह रहे थे, शायद इसलिए क्योंकि उनको हराना एक रीचेबल टारगेट लग रहा है।
ये एक बात है और दूसरी एक बात भी बन सकती है कि अगर पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया को हराता है तो सब कॉन्टिनेंट की कोई भी एक एक तो टीम फाइनल पहुंचेगी, पर जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराया और जिस तरह से भारत ने पाकिस्तान को हराया, तो नेचुरली भारतीय जो सपोर्टर्स है वो, वो यही चाहते होंगे कि पाकिस्तान सेमीफाइनल में आए। पर पाकिस्तान अगर सेमीफाइनल में पहुंचेगी ऑस्ट्रेलिया को हराकर तो तो ये तो, तो बहुत खतरनाक टीम होगी।
तो वो तब तक बहुत खतरनाक टीम हो चुकी होगी,
पर जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया की लाइनअप है, उनके पास इतने सारे मैच विनर्स है, नंबर एक से नंबर सात बैटिंग तक मैच विनर्स है और उसके बाद में उनके उनके जो फास्ट बॉलर्स है वो भी मैच विनर्स है। तो बड़ा मुश्किल काम है पाकिस्तान के लिए, आसान नहीं बनेगा। कुछ भी हो सकता है, लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट में हमने अक्सर देखा है कि कुछ भी हो सकता है, पर फिर भी मैं समझता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया की की जो स्ट्रेंथ है वो वो बड़ी अच्छी स्ट्रेंथ है।
पकड़ है। हम्म जी और आ, हमें कल एक फैन आ, मिले जो जिन्होंने हमें बहुत चिढ़ा कर कहा कि तुम्हारी टीम सब टीमों को हरा चुकी है लेकिन अभी तक ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में इस World Cup में नहीं हराया, तो आप भूल जाइए कि World Cup आप लेकर जाएंगे।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से ट्राई सीरीज में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराया था तो तो कोई भी सोचेगा कि अगर भारत और ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला होगा तो ऑस्ट्रेलिया ही जीतेगा।
<laughs>
पर जिस तरह से ट्राई सीरीज के बाद में भारतीय टीम ने अपने आप को संभाला है, जिस तरह से जैसे हम कहते हैं कि उन्होंने अपने आप को जमीन से उठाया अपने आप को, हाँ, हाँ, तो तो ऐसा लगता है कि अब उन उनमें जो आत्मविश्वास है वो उससे, और जिस तरह से वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, मतलब अगर मैं जैसा मैंने पहले बताया कि नंबर एक का बल्लेबाज अगर नहीं कर रहा है तो नंबर दो का कर रहा है, रन बना रहा है, तो नंबर चार का रन, रन बना रहा है।
काया पलट कर दिया। हम्म जी
तो जिस तरह से वो कॉम्बिनेशन बन रहा है, जिस तरह से वो यूनिट बॉलिंग, बैटिंग और फील्डिंग, इतनी बेहतरीन फील्डिंग हो रही है, रन आउट्स कर रहे हैं, बाउंड्रीज बचा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
आज हमने शिखर धवन का वो कैच देखा, तो ऐसा लगता है कि वनडे क्रिकेट और जब नॉकआउट की बात आती है, देखिए ट्राई सीरीज में भी ये नॉकआउट नहीं था, ट्राई सीरीज में भी लीग होती है, तो लीग में जब आप खेलते हैं तो आप हम, आपके मन में हमेशा होता है कि आज कुछ नहीं होगा तो कोई बात नहीं, अगली मैच यहाँ पे नॉकआउट में अगला मैच है, सिर्फ हो सकता है कि जब आप जीतते हैं तो।
जी अगला मैच जीत लेंगे।
तो मैं समझता हूं कि अगर ऑस्ट्रेलिया और भारत का मुकाबला होगा तो बहुत दिलचस्प मुकाबला होगा।
अच्छा, जब जीतती है टीम तो सब उसी के बारे में बात करते हैं, लेकिन मैं जाते जाते आपसे हारने वाली टीम के बारे में बात करना चाहती हूँ, बांग्लादेश। सनी सर, इतने इम्प्रेस थे हम बांग्लादेशी फैन से, क्योंकि वैसा पैशन हमने कहीं नहीं देखा, चाहे उनकी टीम जीते या हारे, वो उसी तरह से ड्रम्स बीट कर रहे थे, उसी तरह से नाच गा रहे थे और अपनी टीम को भला बुरा नहीं कह रहे थे, जैसा और बहुत देशों में नहीं होता।
हाँ, ये हमारे देश में होता है, ये कह, कहना तो हमने देखा है जो दो हजार हाँ, 2007 में जब भारतीय टीम ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, वेस्ट इंडीज में जब World Cup हुआ था तो क्या क्या you know हुआ था, उनके घरों पर पत्थर मारे थे।
क्या क्या होता है हमारे देश में तो। बिल्कुल।
पर बांग्लादेश में अगर आप जाएंगे, ढाका में आप जाएंगे, चिट्टागोंग में जाएंगे, और जिस जो पैशन बांग्लादेश के फैंस का है बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छा लगता है। और इसके साथ भी कभी-कभी बुरा भी लगता है जब बांग्लादेश हारती है, क्योंकि उनके, उनका जो चेहरा फिर देखने मिलता है तो वो अच्छा नहीं लगता है।
हाँ।
आज भारत के खिलाफ वो खेल रहे थे तो इतना बुरा नहीं लगा, क्योंकि चाहते थे कि भारत जीते, भारत आगे बढ़े, भारत फाइनल पहुंचे, भारत अपनी टाइटल डिफेंड करे, वर्ल्ड, वर्ल्ड चैंपियन जो है टाइटल डिफेंड करे, ये सबकी चाह है। पर थोड़ा सा बुरा लगा जब कि आज बांग्लादेश को हार माननी पड़ी।
हारना पड़ा और नॉकआउट में पहुंच के बाहर होना पड़ा। बहरहाल इस वक्त तो भारतीय टीम और उसके फैंस का जो पैशन है वो पूरी दुनिया को टक्कर दे रहा है और ये सिलसिला आगे बढ़ता रहेगा। टीम अब सेमीफाइनल में है। सानी सर, बहुत शुक्रिया इस बातचीत के लिए। वापस स्टूडियो चलेंगे।
तो शुक्रिया आपसा, शुक्रिया सनी सर। अब सरनदीप हमारे साथ है। सरनदीप, अब तो ये मैच हम जीत गए, अब अगले मैच की बात करते हैं।
बिल्कुल।
सिडनी में मैच होना है, कहा जाता है स्पिनर को मदद मिलेगी, तो क्या एक और एक्सपर्ट स्पिनर पटेल आपके बेंच पे बैठा हुआ, क्या उसके लिए जगह बनती है या आपको लगता है ये winning combination से छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए?
नहीं, बिल्कुल जी, winning combination से मुझे नहीं लगता कि आपको कोई छेड़छाड़ करनी चाहिए। जो टीम का प्रदर्शन हो रहा है बहुत बेहतरीन हो रहा है। देखिए विकेट पे टर्न होता है, बट इतना भी ज़्यादा स्क्वायर टर्नर नहीं है कि हम उस तीन स्पिनर्स के साथ खेल, खेल सकें। और अगर अक्षर पटेल को बाई चांस कहीं खिलाना भी पड़ जाए आपको, पर आप उसे किस जगह खिलाएंगे, कोई जगह भी नहीं बनती टीम में। और वो पूरे World Cup में अभी तक मैच भी नहीं खेले और सीधा ही सेमीफाइनल इतना बड़ा मैच खेलने को मिल जाए तो शायद उन पर भी बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा। तो मुझे नहीं लगता कि धोनी अपनी इस टीम के साथ कोई छेड़छाड़ करे, अनटिल अनलेस भगवान ना करे कोई प्लेयर इंजर्ड हो जाए, फिर तो आपको एक बदलाव जरूर करना पड़ेगा। लेकिन जिस तरह से भारतीय स्पिनर्स बॉलिंग कर रहे हैं, ये दो स्पिनर ही किसी भी टीम, चाहे ऑस्ट्रेलिया है या पाकिस्तान है, उन पर बहुत ज़्यादा भारी पड़ेंगे। और आपके पास रैना भी हैं, सुरेश रैना भी हैं, वो भी अगर आपको ज़रूरत पड़े तो तीसरे स्पिनर का रोल वो भी अच्छी तरह से निभा सकते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि धोनी इस, इस समय अपनी इस टीम के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि आपकी बैटिंग ज़बरदस्त चल रही है, आपकी फास्ट बॉलर्स विकेट्स ले रहे हैं आपके लिए, स्पिनर्स आते हैं, स्पिनर्स आपके लिए विकेट ले रहे हैं। और खासकर जो सनी सर ने कहा, सबसे मेन चीज़ आपकी फील्डिंग, हम फील्डिंग को गिनते ही नहीं है। फील्डिंग में ब्रिलियंट रन आउट, एक अच्छा रन आउट पार्टनरशिप तोड़ देता है, पार्टनरशिप लंबी चल रही है, आप ब्रिलियंट कैच उठाते हो। अब देखिए टीम का मोराल एकदम से बूस्ट होता है, ग्यारह के ग्यारह प्लेयर भागे भागे आते हैं और आपको मिलते हैं, उठाते हैं कि हाँ हम मैच में दोबारा वापस आए, नए बैट्समैन आते हैं और देखते हैं एक विकेट के बाद अगला विकेट एक साथ गिरता है, तो अब दोबारा मैच में वापस आते हैं।
जी।
आई थिंक ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं जो कि भारतीय टीम इस टाइम पूरी complete as a allround performance कर रही है, किसी भी खाने में कोई चूक नहीं हो रही और हम यही देखेंगे कि सेमीफाइनल में भी कोई ऐसी चूक ना हो।
जी। जी बिल्कुल। सरन, आखिरी सवाल आपसे जानना चाहिए कि धोनी की ये सौवीं जीत है बतौर कप्तान और अब बहुत कम कप्तान उनके ऊपर है। अगर हम World Cup की बात करें तो सिर्फ रिकी पॉन्टिंग है और अगर हम ओवरऑल वनडे की बात करें तो एलन बॉर्डर और रिकी पॉन्टिंग है। आपको लगता है कि भारत अब धीरे धीरे ऑस्ट्रेलिया के मोल्ड में जा रहा है, जहां पर हम किसी एक खिलाड़ी पर डिपेंड नहीं करते हैं? धोनी ने पिछले चार साल में एक ऐसी टीम बना दी है जहां हर कोई मैच विनर है, हर कोई अपने दिन खेल रख, खेल सकता है और एक यूनिट की तरह अब हम आगे बढ़ रहे हैं।
नहीं
और इसमें एक चीज ऐड करूंगा कि जिस बैकग्राउंड से धोनी आते हैं क्या उसका भी उसमें हाथ है?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बहुत ज़्यादा आता है। देखिए धोनी उस बैकग्राउंड से आते हैं जहाँ की क्रिकेट इतनी ज़्यादा नहीं खेली जाती थी, या उनके जैसे रांची से आए हैं तो वहाँ कोई इतने बहुत बड़े कोचेज़ नहीं हैं जो आपको दिल्ली, मुंबई, पंजाब या बैंगलोर जाएँ या चेन्नई जाएँ आपको मिले ऐसे। तो ये भी चीज़ें काफ़ी धोनी को इस चीज़ों में फ़ायदा मिला है। धोनी का जो इन्फ्लुएंस है आज की डेट में भारतीय टीम पे वो इतना ज़्यादा है कि अगर वो किसी प्लेयर को ये बोलें कि सामने दीवार है और आप भाग के जाके दीवार तोड़ के निकल जाएं तो वो ये भी कर सकते हैं, क्योंकि एक कॉन्फिडेंस है प्लेयर में। और धोनी ने ये टीम बनाई है। देखिए जब टीम हार रही थी तो धोनी को क्रिटिसिज्म भी बहुत हुआ, तो उन्होंने क्रिटिसिज्म भी सहा। अब जब जीत रहे हैं तो जीत का शह भी उन्हीं को बुरा जाता है, क्योंकि वो इन प्लेयर्स के साथ स्टिक किए हैं। उनको पता था कि ये मेरे मैच विनर्स प्लेयर हैं, जो मैच विनर्स प्लेयर्स होते हैं आपके पास उनको मौके देने चाहिए और वो मौके देते रहते हैं उनको, एक दो तीन चार मौके। और देखिए पूरी ट्राई सीरीज जिस तरह खराब चल रहा था, शिखर धवन पे बहुत ज़्यादा बातें आ रही थी कि World Cup में शिखर धवन को उतारना चाहिए कि नहीं उतारना चाहिए, ऊपर खिलाएं कि मिडल ऑर्डर में खिलाएं।
जी।
उन्होंने कहा नहीं, मैं अगर ऐसे ही प्लेयर्स को बाहर बिठाऊंगा तो मेरी टीम नहीं, उन्होंने प्लेयर्स को बैक किया।
अपने खिलाड़ियों को बैक किया उन्होंने।
और देखिए शिखर धवन, रोहित आज पूरी की पूरी आपकी छह के छह बल्लेबाज छह ने रन बनाए हैं।
जी।
लेकिन क्या आपको ऐसा लगता नहीं है कि धोनी ने सक्सेस को बड़े अच्छे से लिया? मतलब उनका कोई खराब बिहेवियर की बात हम नहीं सुनते हैं, बाकी प्लेयर के बारे में सुनते हैं, वो लड़ जाते हैं, पत्रकारों से लड़ जाते हैं, अजीब अजीब हरकतें करते हैं, लेकिन धोनी के बारे में हमने कभी नहीं सुना। तो उन्होंने सक्सेस को अच्छे से लिया।
बिल्कुल, और एक इसमें मैं पॉइंट जोड़ना चाहूंगा कि जो हम ब्रेक के दौरान बात कर रहे थे कि उनकी बेटी हुई है, उन्होंने अभी तक अपनी बेटी की शक्ल नहीं देखी और जब उनसे पूछा गया कि आपका मन नहीं करता कि आप घर जाए, तो उन्होंने बहुत अच्छा एक वर्ड यूज किया कि मैं इस वक्त नेशनल ड्यूटी पर हूँ।
नेशनल ड्यूटी पे है।
ऐसा वक्त शायद जो सीमा पर भारत का फौजी है वही यूज़ करता है कि मैं नेशनल ड्यूटी पर हूँ। Sarandeep
नहीं बिल्कुल ऐसे ही देखिए, इस टाइम भी एक ड्यू, नेशनल ड्यूटी पे है, इंडिया टीम को World Cup जिताना की ड्यूटी पे है और जो उस टीम के लिए वो खड़े हुए हैं वहाँ पे किए हैं। तो धोनी के बारे में देखिए बात ये भी होती है कि हाँ, जैसे आपने कहा कि बहुत ज़्यादा संयम है, कंट्रोल है उनके ऊपर।
उनकी बेस्ट चीज देखिए, जब भी वो कहीं जाते हैं, अगर कोई कप या ट्रॉफी लेते हैं, उठा के अपने प्लेयर्स को दे देते हैं। फोटो खिंचाने के लिए कभी बीच में नहीं खड़े होते, साइड में खड़े होते हैं। वो अपने प्लेयर्स को आगे करते हैं। उनका कहना है कि ये टीम एक बंदे पे नहीं चल रही, बेशक मैं लीडर हूँ बट मेरे पे नहीं चल रही, मुझे मैच पूरे मेरे जो और दस खिलाड़ी मेरे साथ खिला रहे हैं, खेल रहे हैं, वो मुझे मैच दिलाते हैं, वो उनको आगे करते हैं, उनको कॉन्फिडेंस देते हैं कि नहीं आप आगे, ये जीत आपकी, उनको भरोसा दिलाते हैं।
जी। जी।
इसलिए टीम इतना अच्छा चल रही है। कभी भी देखिए मैचेस में बॉलिंग अगर पिट भी रही हो, पार्टनरशिप भी हो, कभी बॉलर पर नहीं चलाते, बिल्कुल अपना संयम रखते हैं और सोचते रहते हैं कि अब मैं क्या बॉलिंग ऐसी चेंज करूं, किस बॉलर को मैं लेके आऊं जो मेरे लिए आउट कर सके, और ऐसी थॉट्स वो करते हैं और उनके लिए कामयाबी होती है।
जी। जी।
इसीलिए कहा जाता है कि जितना आप काम और संयम रहो, वो महेंद्र सिंह धोनी के पास है।
जी हाँ, तो धोनी को जो है इसलिए उनको कैप्टन कूल कहा जाता है। और आज के ही मैच में देखें बांग्लादेश के कप्तान किस तरह से चीख रहे थे, बालें नोच रहे थे, फील्डर पे चिल्ला रहे थे।
<laughs> ठीक है,
महावीर
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सरनदीप तमाम बातों पर चर्चा करने के लिए।
thank you.
आप सुबह से हर मैच के हर पहलू पर चर्चा कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों तक टीम इंडिया की जीत का मंत्र पहुंचाने के लिए। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद इस जीत के जश्न की खबर आप तक और तरीके से पहुंचाएंगे।